Hello everyone, welcome to IFS. तो आज के सेशन में हम लोग जानेंगे, अगर आप लोग IIT JAM 25 के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आईआईटी से एमएससी करने के बाद आप लोगों को कितनी सैलरी मिलेगी। अगर आपका सब्जेक्ट मैथमेटिक्स है तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत काम का है। तो चलिए सबसे पहले मैं बता दूं, मेरा नाम विकास है। तो हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ आईआईटीज के बारे में, जैसे कि आपका आईआईटी मद्रास है, गुवाहाटी है, पटना है, या और कुछ आईआईटीज के बारे में देखेंगे कि वहां पर कितनी एवरेज सैलरी मिलती है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि ऑन एन एवरेज हम कितना कह सकते हैं कि आप अगर आईआईटी से एमएससी करते हो तो आपको इतनी सैलरी मिलेगी। तो यहाँ पर देखिए, अगर मैं बात करूं तो अगर आईआईटी मद्रास की, तो 5 से 10 लाख के बीच में 22 स्टूडेंट थे एमएससी वाले जिन्हें आईआईटी मद्रास मतलब 5 लाख से लेकर 10 लाख के पैकेज मिला। अगर मैं बात करूं 10 से 15 लाख के बीच में 2 स्टूडेंट थे और 15 से 20 लाख के बीच में 3 स्टूडेंट थे। तो अगर हम इसका एवरेज करें तो ये लगभग आप कह सकते हो कि टेन एल पी आता, मतलब 10 लाख पर एनम। तो इतना ऑन एन एवरेज आपका सीटीसी बनता है एमएससी वाले स्टूडेंट के लिए आईआईटी मद्रास से। अब आगे बढ़ते हैं, अगर मान लीजिए आईआईटी मद्रास से अब आप एमटेक कर, करते हो तो उस केस में मिनिमम जो है 10 लाख गया है, मैक्सिमम जो है 26 लाख गया है। अगर एवरेज बात करें तो 16 लाख का एवरेज पैकेज है आईआईटी मद्रास में एमटेक के लिए। अगर आप लोग एमएससी करते हैं तो ऑन एन एवरेज आप कह सकते हो 9, 10, 11 लाख तक होता है। अगर आप एमटेक करते हैं तो एवरेज आपका यही 15, 16, 17 तक पहुंच जाता है। ठीक है, ये तो बात हो गई आईआईटी मद्रास की। अब अगला नंबर आता है आईआईटी बॉम्बे। तो अगर मैं बात करूं आईआईटी बॉम्बे से अगर आप लोग एमएससी करते हो तो एवरेज सैलरी जो है 15-16 लाख के करीब जाती है पर एनम। अगर आप लोग आईआईटी बॉम्बे से एमएससी कर रहे हो, अगर मैथमेटिक्स आपका सब्जेक्ट है और वहां से एमएससी कर रहे हैं तो उस केस में आपका 16-17 लाख तक आपका एवरेज सैलरी जाता है। ठीक है, अब अगला नंबर आता है आईआईटी पटना। तो अगर मैं आईआईटी पटना की बात करूं तो 2022-23 में मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट के लिए या एमएससी वाले स्टूडेंट के लिए जो एवरेज पैकेज था 9.5 एलपीए, मतलब 9.5 लाख। तो यहाँ पर भी ऑन एन एवरेज 9-10 लाख तक आपको मिलने के चांसेस हैं। ठीक है, अब आ जाते हैं अगली आईआईटी। अब आपकी अगली आईआईटी आईआईटी हैदराबाद। तो अगर आप आईआईटी हैदराबाद में देखेंगे 2023 का डेटा है, एवरेज सीटीसी या जो पैकेज है आपका 7.5 एलपीए है, तो यहाँ पर 7.5 लाख का एवरेज पैकेज मिला है आईआईटी हैदराबाद में। ठीक है, अब अगली आईआईटी आपकी आती है आईआईटी गुवाहाटी। तो आईआईटी गुवाहाटी की बात करूं तो 2023 में एमएससी वाले स्टूडेंट के लिए एवरेज पैकेज गया था आपका 13.6 लैक्स पर एनम, और ये सारी कंपनीज हैं जिन्होंने एमएससी वाले स्टूडेंट को हायर किया था, जिनका सब्जेक्ट मैथमेटिक्स था, ठीक है। अगर उसके लास्ट ईयर की अगर मैं बात कर लूँ, आईआईटी गुवाहाटी में भी 2022 की बात कर रहा हूँ, तो उस वक्त जो एवरेज पैकेज था 22.54 लैक्स पर एनम था एमएससी वाले स्टूडेंट के लिए। ये बात आप लोगों को ध्यान देना है, ठीक है। तो एमएससी वालों के लिए कितना एवरेज पैकेज था, 22.54 लैक्स था, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं तो एक कुछ आईआईटीज थी, टॉप की आईआईटीज, जहां पर एवरेज पैकेज क्या मिलता है एक आपको आइडिया मिल गया। जैसे कि हम स्टूडेंट से इंटरव्यू वगैरह भी कंडक्ट करते हैं, आईआईटी मंडी की बात करूँ या आपका आईआईटी गुवाहाटी है तो वहां पर भी 10 लाख, 12 लाख, 13 लाख या 14 लाख तक का पैकेज जाता है। तो अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे, अगर मान लीजिए आप आईआईटी से एमएससी करते हैं, IIT JAM 25 का एग्जाम देते हैं, आईआईटी क्रैक करते हैं और किसी आईआईटी से अगर आप एमएससी कर लेंगे तो आपको जो पैकेज मिलेगा वो कितना हो सकता है। एवरेज पैकेज के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो अगर एवरेज की बात किया जाए तो 10 से 12 लाख का पर एनम आपका होगा, 10 एलपीए, ठीक है। तो आप एज अ फ्रेशर जैसे ही एमएससी करेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि 10 से 12 लाख के एटलीस्ट पैकेज आपको मिल जाएंगे किसी भी आईआईटी से जब आप लोग एमएससी करते हो। तो एज अ फ्रेशर अगर आप देखेंगे, अगर आप 10 लाख पर भी स्टार्ट करते हैं तो ये अच्छा खासा अमाउंट है, मतलब आगे चल के साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल बाद ये अमाउंट और भी बढ़ता जाएगा। तो मेरा ये मानना है कि एज अ फ्रेशर अगर आपको 10 लाख रुपए मिलता है आईआईटी से एमएससी करने के बाद तो ये एक अच्छा पैकेज है। उसके बाद धीरे धीरे तो ये बढ़ेगा ही। तो देखो ये एवरेज पैकेज आप लोग तभी पा सकते हैं जब आईआईटी में आपका एडमिशन होगा। मतलब आप जब आईआईटी में पहुंचेंगे तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप पहले IIT JAM 25 का एग्ज़ाम बहुत अच्छे से दीजिए। अगर ये एग्ज़ाम क्रैक करेंगे तो ही हम आप सैलरी ले पाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, जैसे कि मैं हमेशा बताते आया हूँ और आज भी कह रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट तीन चीज़ें। क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो आपका रिवीजन होना चाहिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होनी चाहिए, मॉक टेस्ट देना ही चाहिए। ये तीन चीज़ें आपको लगातार डेली बेसिस पे करना है, बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं। जैसे कि मैंने कहा कि मॉक टेस्ट या टॉपिक वाइज टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, previous year question paper solve करना बहुत ज़रूरी है, मतलब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। तो ये कहाँ मिलेगा, तो IFAS के ऐप में आप लोगों को 100 से ज़्यादा टेस्ट फ्री मिल जाएंगे, ठीक है। 2005 से लेकर 2024 तक के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, पेपर एनालिसिस देख सकते हो, कट ऑफ देख सकते हो, रिकॉर्डेड लेक्चर्स देख सकते हो, रैंकर्स की स्ट्रैटेजी देख सकते हो, जो टॉप किए हैं उनकी क्या स्ट्रैटेजी थी, ये सारी चीज़ें आप लोग जान सकते हैं। अगर आप लोगों ने IFAS का ऐप नहीं डाउनलोड किया है तो फटाफट डाउनलोड कर लीजिए, अपने आप को रजिस्टर कर लीजिए। रजिस्टर करते वक्त आपसे एग्जाम पूछा जाएगा, तो आपको एग्जाम क्या सेलेक्ट करना है, IIT JAM mathematics select करना है। तो चलिए फिलहाल के सेशन में इतना ही। अगर आपको सेशन अच्छा लगा तो जरूर लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you so much.